हेलो स्टूडेंट्स, चलिए हम multimedia और एनिमेशन के और भी mcq क्वेश्चंस देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा data compression means to the file size. अब देखिए डेटा कंप्रेशन हमने बताया था आपको, तो इसका क्या है, डेटा कंप्रेशन क्या है, इसमें डेटा बिट्स को हम क्या करते हैं, रिड्यूस, रिड्यूस कर दिया जाता है। जैसे कि कंप्रेशन का मतलब भी आपको समझ में आ रहा होगा, कंप्रेस करना, उसको, उसको छोटा कर देना या रिड्यूस कर देना, तो बात तो एक ही हुई ना। इसमें डेटा का साइज़ हम क्या करते हैं, कम करते हैं। जैसे कि हमें कोई फाइल सेंड करनी है, वो काफ़ी एम बी की है, ठीक है, जी बी की है, तो हम इसको रिड्यूस करके सेंड करना है कहीं, तो हम किसका यूज़ करते हैं वहाँ पे, डेटा क्या करते हैं, डेटा कंप्रेशन कर देते हैं वहाँ पे। इससे क्या होता है कि हमारा जो फाइल का साइज़ क्या होता हो जाता है, कम हो जाता है। इससे क्या होता है, इससे हम स्टोरेज एफिशिएंसी या हम फाइल ट्रांसफ़र की स्पीड बढ़ जाती है। जैसे, जैसे कि अब ज़्यादा बड़ी चीज़ है तो उसको भेजने में ज़्यादा टाइम लगेगा, अगर छोटी चीज़ है तो वो स्पीडली जाएगी और स्टोरेज भी हमारे पास कम रहेगी, लेकिन उसकी जो एफि-, इसकी जो क्वालिटी है वो सेम रहेगी। तो वो हम क्या करते हैं, उसमें डेटा को कंप्रेस कर दिया जाता है। अब देखिए कंप्रेशन का यूज़ ज़्यादातर हम, हम किस में यूज़ करते हैं, इमेज में यूज़ करते हैं, वीडियो में करते हैं, ग्राफिक्स में करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, डेटा कंप्रेशन का ज़्यादा यूज़ करते हैं। अब देखिए इसका आंसर क्या है, data compression means to the file size. तो क्या हुआ, डिक्रीज़, ठीक है, कमी तो कर रहे हैं, रिड्यूस। अब डिक्रीज़ की जगह देखिए रिड्यूस भी आ सकता था, तो आपको क्या ध्यान रखना है, रिड्यूस और डिक्रीज़ का क्या हुआ, इसका आंसर हुआ, ठीक है। नेक्स्ट है what is a type of data compression. अब डेटा कंप्रेशन का इसमें से कौन सा टाइप है, अब देखिए रिजोल्यूशन हो गया, जिपिंग हो गया, इनपुटिंग हो गया और कैचिंग हो गया। देखिए जिपिंग है इसका आंसर, क्या है, जिपिंग है। देखिए वैसे तो हमारा डेटा कंप्रेशन जो है टू टाइप्स के होते हैं, टू टाइप्स के कौन-कौन से होते हैं, देखिए फर्स्ट है हमारा लॉसलेस, ठीक है, सेकंड है हमारा लॉसी। ये हमारे टू मेन टाइप होते हैं। ये भी आ सकता है कि, अ, डेटा कंप्रेशन कितने टाइप का होता है, तो दो टाइप के होते हैं, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ, जिपिंग इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following are not in a compressed format. इसमें से कौन सा कंप्रेस्ड फॉर्मेट नहीं है। देखिए एम पी थ्री हमारा है, ठीक है, बिटमैप हमारा नहीं है इसमें, ठीक है, एम पी ई जी भी होता है हमारा और जे पी ई जी भी होता है। ये क्या कंप्रेस करने का होता है, मतलब कि हम इनको रिड्यूस करते हैं यहाँ पे फाइल को, लेकिन बिटमैप तो नहीं होता है ना, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ, बिटमैप इसका करेक्ट आंसर हो गया। The prefix code is also called as, देखिए प्रीफिक्स कोड क्या होता है, ये एक क्या है, फॉर्म है लॉसलेस डेटा कंप्रेशन की। ये किस पे बेस्ड होती है प्रीफिक्स हमारी? एंट्रोपी इनकोडिंग पे होती है हमारी। देखिए प्रीफिक्स कोड में हम क्या करते हैं, प्रीफिक्स कोड जो हमारा वो फ्री कोड, और जैसे कि हम इसको कह सकते हैं कि फ्री कोड है, प्रीफिक्स कंडीशन कोड है और इंस्टेंटेनियस कोड भी कहते हैं इसको। तो क्या हुआ इसका आंसर? इंस्टेंटेनियस कोड। अब देखिए यहाँ पे ब्लैक कोड भी, ब्लॉक कोड भी है, पैरिटी कोड भी है, तो इसकी जगह देखिए और भी जैसे कि इंस्टेंट, इसका आंसर क्या है, इंस्टेंटेनियस फोर्थ है कोड, ठीक है। इसकी जगह क्या हो, होता, इसकी जगह कंडीशन कोड भी होता तो भी आपका आंसर होता, ठीक है। प्रीफिक्स फ्री कोड भी होता तो भी आपका आंसर होता। तो तीनों में जैसे ही कुछ भी हो सकता था यहाँ पे आपको कंफ्यूज करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपके प्रीफिक्स कंडीशन भी होता तो भी आपका करेक्ट आंसर होता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है which of the following are lossy method. Lossy method कौन सा है इसमें से? देखिए सारे ही हैं हमारे, ठीक है। एम पी थ्री भी है, जे पी ई जी भी है और एम पी ई जी भी है। तो क्या हुआ answer? None of, sorry, none of these हुआ, इसमें से कोई भी नहीं है हमारा लॉसी मेथड, ठीक है। Sequence of code assign is called. अब देखिए सीक्वेंस कोड कौन सा है, क्या है इसका आंसर हमारा? कोड वर्ड हो गया, ठीक है। इंफॉर्मेशन इज अ, क्या है information? Meaningful data. What is image? Image क्या है? देखिए इमेज हमारा पिक्चर भी है, मैट्रिक्स ऑफ पिक्सल भी है, कलेक्शन ऑफ पिक्सल भी है। तो क्या हुआ आंसर हमारा? ऑल ऑफ दीज इमेजेस, हमारी सारी चीज़ें होती हैं इमेजेस में। इमेजेस हमारी कंप्लीट ही नहीं होती है जब तक उसमें सब कुछ ना हो तो, है ना। Vector quantization is used for क्या है? ये लॉसी डेटा कंप्रेशन भी है, लॉसी डेटा करेक्शन भी है और पैटर्न भी है। तो क्या हुआ इसका answer? All of above. Next है vector, vector quantization is used in, तो किसमें यूज्ड होता है वेक्टर क्वांटाइजेशन? किसमें यूज होता है हमारा? स्पीच कोडिंग में, ठीक है। Entropy code coding is an, क्या है एंट्रोपी कोडिंग? लॉसलेस, ठीक है। हमने बताया था कि ये क्या होता है हमारा, एक तरह से ये प्रीफिक्स कोड भी है, है ना। आपका ये भी आ सकता है एंट्रोपी कोड क्या है, तो क्या है ये प्रीफिक्स कोड भी है, ठीक है। ये किस में आता है हमारे लॉस, जो लॉसलेस डेटा कंप्रेशन होता है उस पर बेस्ड होता है हमारा, ठीक है। तो आंसर क्या हुआ? लॉसलेस, ठीक है। Compression technique used in image video is, तो इसका आंसर क्या हुआ? ट्रांसफॉर्मेशन कोडिंग। कोडिंग जो हमारा, जो हमारा कंप्रेस कर रहे हैं वहाँ पे वीडियो को, कोई वीडियो है उसको कंप्रेस कर रहे हैं तो कुछ हम क्या करते हैं कि ट्रांसफॉर्मेशन कोडिंग ही तो करा रहे हैं वहाँ पे हम।
Compression technique used in audio, compression technique जो ऑडियो में कैसे यूज्ड होती है, तो कैसे होती है हमारी डिफरेंशियल और ट्रांसफॉर्मेशन इनकोडिंग की द्वारा, ठीक है। One of the disadvantage of multimedia, अब देखिए multimedia की इसमें सबसे ज़्यादा डिसएडवांटेज क्या है? फोर ऑप्शन है, कॉस्ट हो गया, तो बताइए फोर ऑप्शन में से क्या हुआ आपका आंसर? आपका आंसर क्या हुआ? कॉस्ट इसका डिसएडवांटेज, क्योंकि ये आपको थोड़ा सा महंगा पड़ता है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, a smaller version of an image is called a, क्या हुआ इस, इसका आंसर? आपके सामने फोर ऑप्शन है, क्लिप आर्ट हो गया, बिटमैप हो गया, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स हो गया और थंबनेल हो गया। तो इसका आंसर क्या हुआ? थंबनेल इसका करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट है जेपीईजी। तो जेपीईजी क्या है हमारा? एक इमेज कंप्रेशन ही तो है जेपीईजी। फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा। फ़र्स्ट पार्ट में हमने आपको सारी फुल फॉर्म करा दी है जेपीजी की, जो भी हमारी फुल फॉर्म कराई है, जो कि file format सारे आप बच्चे से देख लीजिएगा। टी I F F क्या है हमारा? टी I F F पता ही क्या है? इमेज file format है। देखिए जेपीजी भी हमारा file format है, टी I F भी file format है, तो आप इनको देख लीजिए, ध्यान से पढ़िएगा इनको सारी चीज़ें। Bit map image are made up of, bit map किससे बनी हुई है हमारी? पिक्चर से, पिक्सल से, लाइन से या कर्व से? तो बताइए किस किस से बनी है? ये लाइन और कर्व दोनों से बनी है। देखिए लाइन किस टाइप की होती है हमारी? बिट मैप कैसे बनती है? एक लाइन के फॉर्म में हो गई और एक कर्व के फॉर्म में हो गई, ठीक है। ये हमारी बिट मैप इससे बनती हैं। नेक्स्ट हमारा an image editing software. Image editing software कौन सा है हमारा? पेज मेकर हो गया या एम एस वर्ड हो गया या फोटोशॉप हो गया। तो इसका आंसर क्या हुआ? फोटोशॉप इसका करेक्ट आंसर हुआ। देखिए एम एस वर्ड में हम क्या करते हैं, एम एस वर्ड में हम फाइल कुछ भी करते हैं, ठीक है। वहाँ पे क्या है, हम नोट्स करा रेडी करा करते हैं, वहाँ पे इंफॉर्मेशंस को करते हैं। तो क्या है, एम एस वर्ड तो नहीं हो सकता ना, तो किसका आंसर क्या हुआ? फोटोशॉप। देखिए फोटोशॉप क्या है, एक इमेज एडिटिंग करते हैं फोटोशॉप में, ये आपको पता है। इसमें हम हाई क्वालिटी की इमेज भी कराते हैं, जैसे कि जो हमारी इमेज जितनी अट्रैक्टिव होगी उतना हम उसको देखेंगे ना इमेज को। अब देखिए फ़ोटोशॉप में हम फ़िल्टर भी कराते हैं उनको, इमेजेस को, और थोड़ा अट्रैक्टिव बनाते हैं। जो रियल इमेज है उससे हम उसको चेंज भी करा सकते हैं। तो किसके थ्रू करा सकते हैं? फ़ोटोशॉप सॉफ्टवेयर के थ्रू उसको हम क्या करा सकते हैं, चेंज करा सकते हैं। मतलब बहुत ज़्यादा हाई स्टैंडर्ड्स की हमें फ़ोटो इमेज बनानी हो, कोई वीडियो बनानी हो, कोई ग्राफिक्स करानी हो, तो क्या हम फ़ोटोशॉप सॉफ्टवेयर का वहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है।
फ़ोटोशॉप फ़ाइल एक्सटेंशन, अब देखिए फ़ोटोशॉप का एक्सटेंशन क्या है, क्या है इसका extension? Dot P S G इसका क्या है, एक्सटेंशन है। Which one of the following is the web design tool, इसमें से कौन सा हमारा वेब डिज़ाइन टूल है? तो कौन सा है हमारा ड्रीम वेवर। ड्रीम वेवर देखिए वेबसाइट बनाने के लिए हम क्या करते हैं, वेब डिज़ाइन टूल का यूज़ करते हैं। अब देखिए हम कोई वेबसाइट बना रहे हैं तो पहले हम उसके लिए सोचेंगे ना कि कैसी वेबसाइट होनी चाहिए, ठीक है। अब जितनी अट्रैक्टिव हमारी वेबसाइट होगी उतने लोग उस पर विज़िट करेंगे और उतना ही लोगों को हमारी वेबसाइट अट्रैक्ट कर पाएगी। जब ही तो लोग सोचेंगे कि कितनी अच्छी वेबसाइट है, इसमें जो भी है किसी के लिए भी बना रहे हैं, हम ऑनलाइन शॉपिंग के लिए बना रहे हैं या कोई स्टडी के लिए बना रहे हैं, किसी के लिए भी बना रहे हैं, तो जितनी अट्रैक्टिव हमारी वेबसाइट होगी उतना हमारा अच्छा रिस्पॉन्स होगा। तो वो किसके थ्रू बनाते हैं, web design tools के थ्रू बनाते हैं, ठीक है। वहाँ पे टूल्स यूज़ कर रहे हैं वेब डिज़ाइनिंग के लिए, ठीक है। यही हमारा क्या होता है, वेब डिज़ाइन टूल्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है प्रोडक्शन ऑफ multimedia. तो इसका आंसर क्या हुआ इसमें, प्रोडक्शन ऑफ multimedia का शूटिंग। अब देखिए पहला है हमारा स्टोरी बोर्ड। देखिए स्टोरी बोर्ड क्या होता है, ये भी आ सकता है कि स्टोरी बोर्ड क्या है। देखिए स्टोरी बोर्ड ये है कि किसी अच्छे जैसे कि फ्रिक्शन, विजुअल, स्टोरी बोर्ड से स्टोरी बोर्ड से हम देखिए ये भी कह सकते हैं कि हम इमेजिनेशन कर रहे हैं, कुछ चीज़ इमेजिन कर रहे हैं, फिर हमको उसमें उतार, उसको हमें फिर multimedia या एनिमेशन के थ्रू हमें क्या करना है, उसको रेडी करना है। इमेजिन कर रहे हैं, जैसे कि एनिमेशन हमारे का इमेजिनेशन ही तो है, वहाँ पे हम कुछ चीज़ों को इमेजिन कर रहे हैं, फिर वहाँ पे हम बना रहे हैं। स्टोरी बोर्ड में हम क्या है, छोटे छोटे क्लिप्स बना देते हैं कि जैसे कि अभी मुझे इमेजिन करके कि कुछ एक स्टोरी बनानी है, तो वो स्टोरी कैसे मेरी आगे काम करेगी, उसके लिए मैं उसको थोड़ी सी इमेज बनाऊँगी, ठीक है, उसकी थोड़ी वीडियो बनाऊँगी कि वो आगे मेरी ऐसे काम करेगी। तो क्या है वो हमारा क्या है, स्टोरी बोर्ड होता है। हमारी इमेजिनेशन पावर, थोड़ा रियलिटी थोड़ा इमेजिनेशन, तो क्या है वो स्टोरी बोर्ड से आता है। हम ये भी कह सकते हैं एग्जाम में आपके ये भी आ सकता है स्टोरी बोर्ड क्या है, तो स्टोरी बोर्ड का आपको कुछ आंसर दे दिए जाएँगे। तो स्टोरी बोर्ड क्या है कि इमेजिनेशन है ऑन पेपर, मतलब पेपर पे ये हमारी डिजिटली नहीं शो कराते हैं, हम पहले पेपर पे बनाते हैं। हमने स्टोरी बोर्ड को पहले क्या है इमेजिनेशन जो किया हमने एक पेपर पे रेडी कर ली, फिर हम उसको क्या है कि अपना किस पे कर रहे हैं हम डिजिटली उसको करा रहे हैं, multimedia में या एनिमेशन में हम क्या करा रहे हैं, फिर उसको करा रहे हैं। ये क्या होता है हमारा स्टोरी बोर्ड होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं जी I F. Ji I F क्या है, जी I F क्या है, एक एनिमेशन है। डिजिटल स्टोरेज मीडियम, इसमें से डिजिटल स्टोरेज मीडियम कौन सा है, हार्ड डिस्क हो गया हमारा, ठीक है।
स्टोरी बोर्ड, अभी हमने बताया स्टोरी बोर्ड क्या है। तो स्टोरी बोर्ड क्या है, एक प्री विजुअलाइजेशन सीक्वेंस है, मतलब कि जो प्री मीन्स पहले का, हम पहले इमेजिनेशन कर रहे हैं, फिर हम उसको क्या कर रहे हैं, अपना काम करा रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं। तो पहले हम इमेजिनेशन करेंगे ना कि ये काम ऐसे होगा, ये ऐसे होगा, मतलब पूरा इमेजिनेशन कर लेते हैं उसको, किस पे, ऑन पेपर पे। पेपर पे इमेजिनेशन कर लिया, फिर जो हम उसको बनाएंगे फिर ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा, ज़्यादा अच्छा होगा, लोग ज़्यादा अच्छे से उसको देखेंगे और मतलब बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा वहाँ पे, ठीक है। यही हमारा क्या होता है, स्टोरी बोर्ड होता है। नेक्स्ट है इंटरनेट। क्या है इंटरनेट? देखिए इंटरनेट क्या है बताइए, आपके सामने आंसर है computer network within a organisation. Internet देखिए क्या है, ये प्राइवेट नेटवर्क होता है, ठीक है, जो कि हम प्राइवेटली इसको यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है which colour mode is use for digital image. कौन सा कलर मोड हम डिजिटल इमेज में यूज़ कराते हैं? आर जी बी हम क्या कराते हैं, यूज़ करते हैं। Dash is dash is a process of converting analogue audio into digital audio. तो इसका आंसर क्या हुआ, digitalisation. Generation loss is the most minimal in, तो इसका आंसर क्या हुआ, नॉन लीनियर एडिटिंग। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है हमारा, which colour mode is used for digital image. कौन सा कलर मोड हम डिजिटल इमेज में यूज़ कराते हैं? देखिए ये रिपीट हो गया आपका, आर जी बी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। आपको इसकी पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप चेक कर लीजिएगा, पीडीएफ पूरी आपको प्रोवाइड हो जाएगी। फर्स्ट पार्ट की भी वहाँ पे पीडीएफ पड़ी हुई है और सेकंड पार्ट की भी आपको मिल जाएगी, और भी क्वेश्चंस वहाँ पे आपको मिल जाएंगे।